Hi guys, welcome to this session. और इस सेशन में आपको मैं शुरू में कुछ भी नहीं बोलूँगा कि मैं क्या करने जा रहा हूँ, इस सेशन में हम लोग क्या करते हैं ये सब आपको पता है। मैं डायरेक्टली हेडलाइन से स्टार्ट करूँगा। बस मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आप वीडियो देख रहे हैं, अपना न्यूज़पेपर भी पढ़ रहे हैं और वर्ड्स को जैसे हम क्लास में रिवाइज़ करते थे वैसे रिवाइज़ कर रहे हैं। जो लोग भी ऐसा कर रहे हैं please go ahead and write it down in the comment box, क्योंकि आपको पता नहीं कि आप, आपके क्लासेस कब शुरू होंगे और हो सकता है एग्ज़ाम भी लॉकडाउन ख़त्म हो, एग्ज़ाम हो जाए या आपके एग्ज़ाम्स के डेट इसी में आ जाएं। सो जो भी चीज़ अवेलेबल है उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन कीजिए। Let me move ahead to this news. Ganguly in quarantine as brother test corona positive. इसमें मुझे कुछ भी समझाने की ज़रूरत नहीं, अंदाज़ा मिल गया होगा। मैं सिर्फ एज का यूज़ दिखा दे रहा हूँ कि ब्रदर पहले कोरोना टेस्ट पॉजिटिव हुआ, पहला एक्शन, और दूसरा एक्शन गांगुली क्वारंटाइन में चले गए, ये दोनों को जोड़ दिया। अभी ये देखो, रशिया ने कोविड के उसके लिए वैक्सीन के लिए बोला है कि we have prepared the vaccine, लेकिन बात लोग बोलते हैं कि झूठी है। लेकिन आज न्यूज़ क्या आया है, Russia to make 30 million doses of its vaccine. अब देखो यहाँ पे मैं सिर्फ ये रिवाइज़ करने के लिए आपको आया हूँ कि मेक का मतलब बनाना और टू उसके पीछे वर्ब लग गया और वर्ब के पीछे सब्जेक्ट कौन है, रशिया है। तो रशिया बनाएगा, ठीक है ना, रशिया बनाएगा, रशिया बनाने वाला है। इन दोनों का इंग्लिश क्या हो गया, Russia to make. Alright, okay. अभी हम लोग ये न्यूज़ पढ़ते हैं। ये न्यूज़ पढ़ने से पहले मैं आपको दो लोगों का चेहरा दिखा देता हूँ। एक का चेहरा तो आप जानते हैं, मिस्टर बराक ओबामा, और ये हैं एलॉन मस्क। देखो आप मस्क भी अगर याद रखोगे तो आपका काम हो जाएगा। एलॉन मस्क टेस्ला कंपनी के मालिक है ये। कौन सी company? Tesla. Okay, let me write it here for you, Tesla. Okay, बहुत ही फेमस आदमी है। तो देखो क्या हुआ है यहाँ पे, थोड़ा कलर चेंज कर लेता हूँ मैं। Okay, Twitter hack hits Obama और मस्क। ट्विटर, इनका ट्विटर अकाउंट ही हैक हो गया, ओबामा का और मस्क का, इससे ये प्रभावित हो गए। बस यही बात है। अभी हम कोविड से रिलेटेड ये न्यूज़ देखते हैं। India's COVID nineteen cases cross 1 million mark, दस, दस लाख से ऊपर पहुंच गया है। ये इस चिन्ह को इसने क्रॉस कर लिया है और पैंडेमिक का मतलब आपको पता ही है। अभी एक और इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए, अगर आपने थोड़ा सा भी न्यूज़ देखा है, India establishes air travel bubbles with US and France. Covid के लॉकडाउन की वजह से सारा एयरलाइन, एयर ट्रांसपोर्ट ठप था। इंडिया ने अब क्या एस्टैब्लिश किया है, क्या स्थापित किया है? एयर ट्रैवल बबल्स स्थापित किया है। किसके साथ? यूएस और फ्रांस के साथ। अगर आपने न्यूज़ देखा होगा तो फ्रांस के साथ तो एयर ट्रांसपोर्ट शुरू हो गया है। अब ये एयर ट्रैवल बबल क्या होता है? एयर ट्रैवल बबल, ये जो चीज़ है, ये क्या होता है?
एयर ट्रैवल बबल होता है जब एक कंट्री दूसरे कंट्री से किसी शर्तों के साथ लिमिटेशंस में एयर ट्रांसपोर्ट शुरू करता है तो उसको एयर ट्रैवल बबल बोलते हैं। ओके, आई होप कि आपको ये याद रहेगा। अभी देखो इसको ज़रा मैं बताता हूँ, बॉर्डर का न्यूज़ है। डिसएंगेजमेंट, हम लोग को पता है डिसएंगेजमेंट क्या होता है, दोनों देशों की सेना एंगेज नहीं करेंगी, दूर जा रही हैं। डिसएंगेजमेंट को क्या चाहिए? कांस्टेंट, कांस्टेंट वेरिफिकेशन चाहिए, ठीक है ना। अब मान लो इंडियन फौज तो पीछे हट गई और चाइनीज़ फौज पीछे हटेगी कि नहीं, इसको तो वेरीफाई करना पड़ेगा ना, तो कांस्टेंट वेरिफिकेशन चाहिए, ये नहीं कि आज गए और कल नहीं गए। सो that was it. इधर देखो राजस्थान के पॉलिटिक्स से ये न्यूज़ है। आपने सचिन पायलट का नाम बहुत सुना होगा आजकल के दिनों में, उनका चेहरा देख लीजिए नीचे, ही is Sachin Pilot. इनके पापा थे राजेश पायलट, राजस्थान कांग्रेस में बहुत ही बड़े लीडर थे, died in a road accident. तो अभी पायलट के साथ क्या हुआ कि इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है। डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है मतलब इनकी सदस्यता छीन ली गई है। तो पायलट गए हाई कोर्ट, पायलट गए हाई कोर्ट को क्या लिखा है? पायलट मूव्स हाई कोर्ट। और किस, किसके खिलाफ? डिस्क्वालिफिकेशन के मूव के खिलाफ। दो बार मूव लगा यहाँ पे, देखो वर्ड एक ही है, एम ओ वी ई। इसी मूव का मतलब होता है चलना, जाना, कोई हरकत करना, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये क्या है? वर्ब है। और इसी मूव का मतलब होता है कोई कदम, क्या? स्टेप। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा? नाउन हो जाएगा। तो आप इसको याद रखेंगे। मूव का दो मतलब होता है, आप कोई कदम उठाते हैं वो भी आपका मूव होता है। चेस में जो हम चाल चलते हैं, शतरंज में जो चाल चलते हैं उसको बोला जाता है मूव। ओके, अभी कल मैंने आपको चाबहार पोर्ट डिस्कस किया था, ईरान के साथ चाबहार पोर्ट। उसमें क्या बताया था मैंने आपको कि इंडिया शायद चाबहार पोर्ट में बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट किया था, इंडिया उसको मैनेज कर रहा था, और ये खबर आई थी कि ईरान ने इंडिया को हटा दिया है, वो चाइना के साथ डील करने वाला है। तो ईरान ने, ईरान हमारा काफ़ी अच्छा नेबर है, और इसने देखो क्या कहा है कि नॉट ड्रॉपिंग इंडिया, इंडिया को हम ड्रॉप नहीं कर रहे हैं, इंडिया को हम छोड़ नहीं रहे हैं चाबहार से। और बोला कि जो भी चाइना के लिए न्यूज़ आया है सब फॉल्स न्यूज़ है। Okay, 147 Indians file lawsuit against H one B decision. अब ये एच वन बी क्या है? ये एक तरह का वीज़ा है जो अमेरिका देता है जो हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल रहते हैं। मतलब आप कुछ भी नहीं है तो आपको नहीं मिलेगा। हाँ, आप बहुत बड़े इंजीनियर होने चाहिए, डॉक्टर्स होने चाहिए, इस तरह के प्रोफेशनल्स को ये वीज़ा मिलता है जो लोग काम करने जाते हैं वहाँ पे। तो ऐसे 147 इंडियंस हैं जिन्होंने लॉ सूट फाइल किया है, मतलब कोई केस दर्ज किया है, ठीक है।
किसके खिलाफ? चाइना एच वन बी के डिसीजन जो लिया है इन्होंने, मिस्टर ट्रंप ने, इसके खिलाफ। और ये देखो चाइना से रिलेटेड एक और न्यूज़ है। आप देखिए कि चाइना किस लिए फेमस है, अपने साइज़ के लिए, पॉपुलेशन के लिए और इकॉनमी के लिए। इसका इकॉनमी बहुत ही बड़ा और बहुत ही फास्ट ग्रोइंग इकॉनमीज़ में से एक रहा है। तो अभी देखो ये कोविड की वजह से सारी इकॉनमी स्लो हो गई हैं और धीरे धीरे रिकवर करने के कगार पे पहुंचेंगी कभी। चाइना फर्स्ट मेजर इकॉनमी, मतलब बड़ा इकॉनमी, इंपॉर्टेंट इकॉनमी, किस चीज़ कर, क्या करने के लिए, ये दिखाने, साइंस ऑफ रिकवरी दिखाने वाला, साइंस ऑफ रिकवरी दिखाने वाला चाइना पहला मेजर इकॉनमी बन गया है। और रिकवरी का मतलब आपको पता ही है, ख़राब से अच्छे की ओर जाना। अभी मैं आपको एक और न्यूज़ दिखाता हूँ, आप ये देखो। Assault on Dalit couple, Guna SP collector removed. कहता है दलित कपल पे असॉल्ट हो गया, गुना एसपी और कलेक्टर रिमूव हो गए। अब असॉल्ट का मैंने आपको क्लास में मतलब बताया था हमला, और ये भी बताया था कि ए के फोर्टी सेवन जो राइफल है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, असॉल्ट राइफल बोलते हैं, क्योंकि ये हमला करने के लिए बना है, आर्मी के लिए बना है। Assault A K forty seven rifle से आप याद रखेंगे। तो दलित कपल पे असॉल्ट हो गया, हमला हो गया, तो एसपी और कलेक्टर को हटा दिया गया है वहाँ से। ऑलराइट, अब देखते हैं नीचे क्या है। पहले मैं आपको इनके बारे में भी थोड़ा बता देता हूँ। ये है कुलभू-, कुलभूषण जाधव, आपने शायद देखा होगा पेपर में इनका केस, या फिर न्यूज़ पे, अ, न्यूज़ में देखा होगा। पाकिस्तान ने इनको गिरफ्तार करके रखा है और ये बोलते हैं कि ये रॉ का स्पाई है, इंडियन स्पाई है ये, और यही है बस कहानी इनकी। अभी देखो लॉकडाउन जो लगा हुआ है उसमें बिहार के बारे में क्या न्यूज़ आया है। Bihar sees mixed response. Bihar sees mixed response का मतलब बिहार में मिली-जुली प्रतिक्रिया हुई। बिहार ने देखा कुछ भी चीज़ नहीं, देखा जब हुई तभी देखा। तो ये लिखने का एक तरीका है, शाब्दिक अर्थ से नहीं जाएंगे आप, तात्पर्य लगाएंगे, इसका मीनिंग लगाएंगे। अभी देखो आप ये फोटो देख लो, ये बाईपास रोड का है और कितने लोग हैं यहाँ पे, एकदम सुनसान दिख रहा है आपको। उसको क्या लिखा है, bypass road in Patna wears a deserted look. Deserted look का तो मैंने आपको बता दिया था, सुनसान लुक। जब किसी चीज़ को आप डेजर्ट करते हैं तो त्याग देते हैं। और यहाँ डेजर्टेड लुक क्या किया हुआ है, वेयर किया हुआ है, पहना हुआ है। अब बाईपास रोड सुनसान है, उसको देखो लिखा कैसे गया है इंग्लिश में, ठीक है ना।
अभी देखिए बिहार से अपना बिहार बढ़ता बिहार, एक और न्यूज़ है यहाँ पे। Bihar 29 days after inauguration bridge collapses, opposition slams chief minister. Inauguration का मतलब आपको पता है उद्घाटन। उद्घाटन के 29 दिन बाद ब्रिज क्या हो गया? कोलैप्स कर गया, सीधा धस गया। और अपोजिशन इसके लिए क्या कर रहा है? स्लैम कर रहा है चीफ मिनिस्टर के लिए। तो स्लैम क्या करेगा? अपोजिशन क्रिटिसाइज कर रहा है, आलोचना कर रहा है। तो आप अगर स्लैम का मतलब नहीं भी जानते हैं तो आपको न्यूज़ से समझ में आ जाना चाहिए कि इस क्या मतलब हो रहा है। ओके, नीचे आप देखो, मैं आपको एक और चीज़, एक और फ़ोटो दिखाता हूँ। आपको फ़ोटो में क्या लग रहा है? बहुत सारे लोग हैं और वोट देने के लिए हैं। They are there to cast their vote. देखो वोट इंग्लिश में आप हिंदी में देते हैं, इंग्लिश में क्या करते हैं आप? कास्ट करते हैं, you cast vote. तो आप याद रखिएगा, you do not give vote, you cast vote. Okay, और यहाँ पे क्या लिखा है हिंदी में हम क्या बोलेंगे? पोलिंग बूथ पर। आप देखो कि इंग्लिश में क्या लिखा है, एट अ पोलिंग बूथ। आपको दिख रहा है कि हाँ ये पोलिंग बूथ पे ही सारे लोग खड़े हैं, ठीक है ना। लेकिन इतने सारे लोग हैं और पोलिंग बूथ कोई एक ऐसी चीज़ नहीं है टेबल की तरह, इसलिए यहाँ पे एट लगा है। So let me move to page number two और देखते हैं कि पेज नंबर टू में क्या है। मुझे लगता नहीं कि पेज नंबर टू में कुछ है। पेज नंबर थ्री में कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको बताऊंगा। देखिए उसी न्यूज़ को, ये गोपालगंज की घटना है, उसी न्यूज़ को यहाँ पे क्या लिखा है, कोलैप्स फिर से लिख दिया है। Approach road, road washed away. देखो अप्रोच मतलब किसी के पास पहुँचना, ठीक है ना। आप बोलते हैं अगर कि नीतीश कुमार के पास मेरा अप्रोच है, मतलब नीतीश कुमार के पास आपकी पहुंच है। और बिहार में तो हर दूसरे आदमी का पहुंच है नीतीश कुमार के पास। अब यहाँ देखो अप्रोच रोड वॉश्ड अवे मतलब अगर कोई ब्रिज है, मान लो कि मैं आपको एक ब्रिज का फोटो बनाता हूँ, ये ब्रिज है, तो इधर पहुँचने वाला भी कोई रोड होगा, अप्रोच रोड, ये बह गया है, ऐसा कह रहा है बिहार गवर्नमेंट। तो बिहार गवर्नमेंट क्या कह रहा है, अप्रोच रोड वॉश्ड अवे, बह गया, मेन स्ट्रक्चर सेफ, जो ब्रिज का मेन स्ट्रक्चर है वो सेफ है। ऑलराइट, अभी आप यहाँ पे देखो, अपना बिहार बढ़ता Bihar, sand mafia goons attack NHAI toll plaza staff, one held. Sand mafia goons attack NHAI toll plaza staff, मतलब सैंड माफिया के गून्स ने National Highway Authority of India इसके टोल प्लाजा के स्टाफ को अटैक कर दिया। तो सैंड माफिया के क्या, जी हाँ, ये गुंडा का ही शॉर्ट फॉर्म है, गून। गून का मतलब आप समझ लीजिए कोई भी गुंडा, अपराधी चरित्र का आदमी। तो सैंड माफिया के गुंडों ने अटैक कर दिया टोल प्लाजा के स्टाफ को, एक पकड़ा गया। एक मैं और चीज़ दिखाता हूँ, देखो, IAS officer among ten booked in 17 crore embezzlement scam. देखिए आईएएस थे अपने ज़माने में, बहुत पढ़ा होगा, बहुत ही ज्ञान होगा इनको। ज्ञान तो नहीं होगा, इन्फॉर्मेशन होगा, ज्ञान होता तो इस चीज़ में नहीं फंसते ये। आईएएस ऑफिसर अमंग टेन मतलब दस लोग बुक हुए हैं जिनमें से एक आईएएस ऑफिसर है। किस चीज़ के लिए? एम्बेजलमेंट स्कैम। एम्बेजलमेंट का मतलब ही होता है घपला, हेरा फेरी। जब भी आप फंड को, फंड एम्बेजलमेंट समझ गए ना, जब आप फंड की हेरा फेरी करते हैं तो क्या लिखेगा? Fund embezzlement. Okay, अभी देखो यहाँ पे नीचे दिख रहा होगा इस फोटो में कि वाटर वीड, वाटर वीड मतलब जलकुंभी टाइप का कोई चीज़ है और बहुत सारे लोग कुछ पकड़ रहे हैं। आपको शायद मछली पकड़ने की, मछली पकड़ने का देख के ऐसा लगेगा, किसी को भी देख के लगेगा। और ऊपर में क्या लिखा है? ट्रेजर हंट। आपको मैंने बताया था तीन word, hunt, poach, C H और cull, C U L L. Hunt का मतलब मैंने आपको बताया था शिकार करना, लेकिन हंट का ही मतलब होता है तलाश। हंट का ही क्या मतलब होता है? तलाश, ठीक है ना। जैसे अभी विकास दुबे को तलाश कर रही थी police, hunt, that was a man hunt. तो यहाँ पे किस चीज़ की तलाश हो रही है? ट्रेजर। ट्रेजर का मतलब खजाना। अब देखो नीचे आखिर हो क्या रहा है। Fisherman collect chestnut at Mithapur in Patna on, देखो एट मीठापुर लिखा है, जबकि हम क्या कहेंगे? फिशरमैन चेस्टनट कलेक्ट कर रहे हैं मीठापुर में, पटना में, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे देखो एट लगा है। तो जब बड़े शहर के अंदर कोई छोटा जगह होगा तो वहाँ पे क्या लगा देंगे? एट लगा देंगे, ओके। और बड़े शहर के पीछे इट लगा, वो इन लगा देंगे। और आपको बताना है कि चेस्टनट क्या होता है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में जाइए, ढूंढ सकते हैं तो ढूंढिए गूगल पे और बता दीजिए कि क्या होता है चेस्टनट। ऑलराइट, अभी let us move to the next page. ये देख लो पहले कि अभी मैंने आपको मूव बताया था, मूव का मतलब कोई चाल, कोई कदम। अभी देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, schools opting for online admission, no entrance test. अब देखो O P T T I I O N, option. Option का मतलब विकल्प। आप देखते हैं एग्जाम देने जाते हैं, आपको ऑप्शंस मिलते हैं, ऑप्शंस का मतलब विकल्प, और ये क्या हो जाएगा, एक नाउन हो जाएगा। ऑलराइट, अब देखो इसी वर्ड को हम लोग क्या कर दिए, ओ पी टी ऑप्ट, और ऑप्ट का मतलब चुनना, तो ये क्या हो जाएगा, वर्ब हो जाएगा। तो अभी स्कूल्स किस चीज़ को ऑप्ट कर रहे हैं, schools, just give me a moment, okay okay here I go. Schools opt for, school opt कर रहे हैं किस चीज़ के लिए, ऑनलाइन एडमिशन के लिए, कोई एंट्रेंस टेस्ट नहीं लेंगे, ठीक है। और देखो इसके नीचे क्या लिखा है, ये जो स्टेप है, ये जो एक्शन लिया गया है मूव, इसका एम क्या है, aims to, aims to move, aims to मतलब मूव का एम क्या है, ये प्रिवेंट करना चाहता है, किसी चीज़ को होने से रोकने देना चाहता है। क्या चीज़, स्टूडेंट्स का गैदरिंग, स्टूडेंट्स का गैदरिंग नहीं होने देना चाहता है और उनके किन का गैदरिंग नहीं होने देना चाहता है। किन का मतलब मैंने आपको बताया था उनके रिश्तेदार, और कहाँ पर, स्कूल कैंपस में, स्कूल कैंपस में। तो स्कूल कैंपस है ये, स्कूल कैंपस पर सारे लोग रहेंगे, तो ऑन लगा दिया है, ठीक है। Alright, let me move to the next page, let me show you something. आप इनको तो जानते होंगे, बिल गेट्स कौन नहीं जानता इनको। Indian pharma industry can produce vaccines for the world. Indian pharma industry मतलब मेडिसिन इंडस्ट्री। ये बिल गेट्स कह रहे हैं कि ये दुनिया के लिए वैक्सीन्स प्रोड्यूस कर सकते हैं, इतनी ताकत है इनमें। एक नीचे मैं आपको फोटो दिखाता हूँ, ओके, यहाँ पे देखो क्या लिखा है, stark realities of lockdown in low income areas. Low income areas कौन कौन से हो गए भाई, जो झुग्गी झोपड़ी हो गए, इस तरीके के एरियाज। स्टार्क रियलिटीज़, ऐसी सच्चाई जो, जिसको हम लोग बोलते हैं ना हिंदी में नंगी सच्चाई, ठीक है ना, वो चीज़ होता है स्टार्क रियलिटीज़। अब इसका कोई मतलब नहीं बता सकता है स्टार्क का, जो एकदम विजिबल है, जो एकदम दिख रहा है आपको, तो उसको हम लोग बोलते हैं स्टार्क रियलिटीज़, और हमेशा ये इसी तरीके से आता है। अब देखो आप इधर देखो, ये आपको एक स्लम का फोटो दिख रहा है, धारावी का स्लम है ये। Slums like those in Dharavi face more dire economic challenge. Dire economic challenge मतलब देखो एग्जाम, ये वर्ड क्या है, डायर, ठीक है ना, डायर मतलब गंभीर, ठीक है ना, डायर कंसेक्वेंसेस मतलब गंभीर परिणाम, डायर इकोनॉमिक चैलेंजेस मतलब गंभीर आर्थिक संकट, चैलेंज मतलब संकट, चुनौतियां।
ठीक है, तो आपको पता है कि स्लम में सारे लोग लेबर क्लास के होते हैं जो हर दिन कमाते हैं, हर दिन उनका पैसा आता है। ऐसे सैलरी वाले लोग महीने में सैलरी मिल रही, इस तरीके की चीज़ें कम होती हैं। तो और लॉकडाउन की वजह से उनका पूरा रोज़गार ही छिन गया है। तो धारावी के जैसे जो प्लेसेस हैं वो तो डायर इकोनॉमिक चैलेंजेस फेस करेंगे ही। ऑलराइट, मैं आपको दूसरे पेज पे ले चलता हूँ और यहाँ पे कोई चीज़ दिखाता हूँ। देखो, Iran dismisses report of dropping New Delhi. Iran ने इस रिपोर्ट को खारिज कर दिया है कि उन्होंने न्यू दिल्ली को ड्रॉप कर दिया है। और देखो चाबहार जो हम लोग देख रहे थे, ये चाबहार का ही फ़ोटो है। दिख रहा है आपको चाबहार का फ़ोटो? ये आपको पूरा पोर्ट दिख रहा है, बंदरगाह। ये सारा इंडिया ने डेवलप किया है और ये एकदम ईरान के सदर्न पार्ट में है। नीचे देखो क्या लिखा है, a speed boat passes by oil docks at the port of Kalantari in the city of Chabahar. City का क्या नाम है? चाबहार नाम है। और ऑयल डॉक्स, डॉक्स किसको बोलते हैं? इस तरीके की जो चीज़ें हैं जो समंदर किनारे ऐसे हार्बर बंदरगाह बन के रहता है, इसी को हम लोग डॉक्स बोलते हैं। आपने दीवार मूवी देखी है, ठीक है ना? आपने फिर जॉन अब्राहम की वो मूवी देखी होगी शूट आउट एट वडाला, उसमें भी डॉक्स वर्ड बहुत बार यूज़ किया गया है। So that is a dock. Okay, so I will end this video now and आज और कल के जो भी जो वर्ड्स हैं उसको मैं कंपाइल कर दूंगा और एक दस मिनट का वीडियो डाल दूंगा। सो I hope कि आप उसको भी देख लेंगे। So thank you very much for watching guys. Please post your comments in the comments box.